Class 10th का मैथ्स का चैप्टर नंबर 4 जिसका नाम है QuadraticEquations, इस चैप्टर के Example 18 को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Ch 4 का Example 18 सॉल्व करते हैं। Find the discriminant of the equation 3x square minus 2x plus 1 by 3 is equal to 0 and hence find the nature of its roots. Find them if they are real. देखो इस क्वेश्चन में ना ये हमें Quadratic Equation दे रखी है। पहले तो आपको ये बोला जा रहा है कि आप इस Quadratic Equation का discriminant निकालो। discriminant को d से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका फॉर्मूला होता है b square minus four A C. तो एक तो आपने discriminant निकालना है, उसके बाद आपने ये बताना है कि इस Quadratic Equation के real roots एग्जिस्ट करते भी हैं या नहीं। और अगर इस Quadratic Equation के real roots एग्जिस्ट करते हैं तो फिर आपने roots की एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी है। चलो सॉल्यूशन के ऊपर आते हैं। ये जो हमें equation दे रखी थी, पहले तो हमने उस equation को एज it is लिख दिया three x square minus two x plus one by three is equal to zero. यहाँ पे देखो 3 डिनोमिनेटर में है, डिनोमिनेटर में से इस 3 को हटाने के लिए पूरी की पूरी equation को हम 3 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो 3 से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे नाइन एक्स स्क्वायर बन गया। 3 से मल्टीप्लाई करके ये माइनस टू एक्स का माइनस सिक्स एक्स बन जाएगा। और यहाँ पे आप 3 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये डिनोमिनेटर वाला 3 कैंसिल आउट हो जाएगा, तो सिर्फ 1 बचेगा। तो nine x square minus six x plus one is equal to zero. अब ये हमारी equation बन गई है। इसके बाद आपने ए, बी और सी की वैल्यूज को लिस्ट करना होता है। जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है ना, एक्स स्क्वायर के आगे जो नंबर लिखा होता है वो ए की वैल्यू होती है, तो ए की वैल्यू 9 है। जो एक्स का कोफिशिएंट है ये बी की वैल्यू होती है, तो बी की वैल्यू माइनस सिक्स है। और जो कांस्टेंट टर्म है ये सी की वैल्यू होती है, तो सी की वैल्यू 1 है। ए, बी और सी की वैल्यूज लिख दिया आपने। उसके बाद आपने discriminant निकालना है, इसको डी से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका फॉर्मूला होता है b square minus four A C. B की जगह पे माइनस सिक्स पुट करना है, ए की जगह पे 9 और सी की जगह पे 1। तो बी की जगह पे माइनस सिक्स, ए की जगह पे 9 और सी की जगह पे 1 को पुट किया। माइनस सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो वो 36 बनेगा और इनको मल्टीप्लाई करके माइनस थर्टी सिक्स आता है, तो thirty six minus thirty six is equal to zero. तो डी की वैल्यू 0 आ रही है। अगर डी की वैल्यू 0 आए तो भी real roots एग्जिस्ट करते हैं, अगर डी की वैल्यू ग्रेटर देन 0 हो तो भी real roots एग्जिस्ट करते हैं। अगर डी की वैल्यू लेस देन 0 हो ना, उस केस के अंदर real roots एग्जिस्ट नहीं करते। तो यहां पे तो डी की वैल्यू 0 आ रही है ना, तो real roots एग्जिस्ट करते हैं। अब लिखोगे given equation has real and equal roots. जब भी डी की वैल्यू 0 आती है उस केस में roots real होते हैं और इक्वल होते हैं, मतलब एक्स के जो दो वैल्यूज आएंगे ना, दोनों सेम वैल्यूज आएंगी।
अब आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला को यूज करके एग्जैक्ट वैल्यूज निकाल सकते हो। X is equal to minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a. ये क्वाड्रेटिक फॉर्मूला आपको अच्छे से याद होना चाहिए। X is equal to minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a. ये वाला जो माइनस है ये फॉर्मूले का माइनस है, तो ये तो रहेगा। B की वैल्यू आपने माइनस सिक्स पुट की, ये देखो b की वैल्यू माइनस सिक्स है तो b की जगह पे माइनस सिक्स पुट किया। ये b square minus four a c की value, b square minus four a c की वैल्यू जीरो आई हुई है, तो b square minus four a c की जगह पे जीरो पुट किया और a की वैल्यू नाइन है तो a की जगह पे नाइन पुट किया। ये दोनों माइनस आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर लेंगे तो सिर्फ सिक्स बचेगा। अंडर रूट ऑफ जीरो वो जीरो के इक्वल होता है और two into nine is equal to eighteen. इसके बाद आपने दो केस बनाने हैं, एक बार आपने पॉजिटिव साइन लेना है और एक बार आपने नेगेटिव साइन लेना है। तो एक बार बनेगा six plus zero upon eighteen, देखो six plus zero upon eighteen, और एक बार बनेगा six minus zero upon eighteen, six minus zero upon eighteen. Six plus zero six ही होता है और सिक्स अपॉन एटीन सिक्स से डिवाइड करके वन बाय थ्री आ जाएगा। यहाँ से भी सिक्स माइनस जीरो सिक्स ही होता है, सिक्स को एटीन से सिक्स अपॉन एटीन आपस में डिवाइड करके ये भी वन बाय थ्री ही आएगा। डी की वैल्यू जीरो थी ना, तो इस केस में दोनों इक्वल roots होते हैं तो दोनों वैल्यू सेम आती होती हैं, one by three and one by three. This is the answer.